नमस्य दोस्तों, कई पेशेंट्स ने हमसे पुछा है कि Root Fix Technology Conventional Root Repair Meniscus Repair से किस तरह से बहतर है देखिए Meniscus की सरज़री की बात करें तो पुराने जमाने में Trans-Tibial तकनीक से Root Repair की सरज़री की जाती थी उसमें Meniscus Root मतलब जो गदी की जड़ होती थी वहाँ पर एक टनल बनाई जाती थी और उसमें से धागे लेके टनल से खीच के नीचे की तरफ हम बटन पे या स्कुरू पे या एंकर के उपर बांगते थे अब इसमें बहुत ही बड़ा लिवराम होता था क्योंकि जो Meniscus है वह बहुत उपर फिक्स हो रहा है जो नीचे फिक्सेशन है वो नीचे है लंबे जो धागे है वो एक्स्ट्रा पड़े हुए है तो बहुत ही जो है टेक्नोलोजी वो पुराने जमाने की थी आज के जमाने में इसकी जगे एक नई टेक्नोलोजी आ गई है जिसको रूट फिक्स टेक्नोलोजी बोलते है और इसमें जो एंकर जहां से आपका रूट अपनी जगे से उखड गया है वहीं पे हम एंकर को डाल के गर्दी को अच्छे से रिपेर कर सकते हैं यह एक रेट्रो ग्रेड एंकर टेक्नोलोजी है और इस टेक्नोलोजी में सिर्फ 2.3 मिलिमीटर की टनल बनाए जाती है टनल बनाके एंकर को उल्टी डिरेक्शन में जॉइंट के थूरू अंदर डाला जाता है यह जॉइंड जो गाड़े लेज़े उसके जश्ट नीचे अप अपनी जगे पर बैठ जाता है और एंकर में से चार महीन पतले पतले दागे निकलते हैं और यह एक बहुत यह लोग प्रोफाइल टकनीक है मैनिसकस रूट को रिपैर करने की जो हम मैनिसकस रूट रिपैर रूट फिक्स के माद्धे हम से करते हैं वो बहुत ही जादा हमारे पास उसमें आप्शन से वेलिबल होते हैं बहुत ही जादा हमारे पास उसमें फ्लेक्सिबिटी रहती है और बहुत अची तरह से किसी भी तरह की गर्दी अगर फटी भी है तो उसको हम अपनी जगे पे बहुत ही बैतरी इन तरीके से रिपेर कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आपको मैनिसकस में टेर है, मैनिसकस रूट टेर हो गया है तो definitely meniscus root repair की root fix technology के बारे में जाने और उससे सरज़ी कराना प्रेफर करें धन्यवार